नमस्कार अनिता समट किचन में आपका स्वागत है और आज की रेसिपी है मटर पनीर के मटर पनीर की सबजी तो सभी बना लेते हैं लेकिन आज हम मटर पनीर स्मोकी फ्लेवर में बनाने वाले हैं तो आएए बननाना शुरू करते हैं सबसे पहले कड़ाई में हम दो चमबच तेल डालेंगे तेल की गरम होने पर तीन प्याज रफली कटे हुए और अद्रक और दस से बारा लसन की कली और दो बड़े-बड़े कटे हुए टमाटर मुमफली के दाने और खोप्रे का टुकड़ा और दो चमबच सफेद तिल इन स चार मेट पका लिया हमने और यह नर्म हो चुक है इन्हें हम ठंडा होने के लिए प्लेट में निकाल लेते हैं मसाला ठंडा हो चुका है इसे हम मिक्सिजार में डालकर पीस लेते हैं गरम-गरम को ना पीसे ठंडा होने पर ही पीसे इसे और मसाला हमारा पीस कर तयार है कड कड़ाई में हम फिर से तीन चम्मच तेल डालेंगे जदा टेल ना डाले क्योंकि कड़ाई में पहले से यह तेल है तेल के गरम होने पर आदी चम्मच जीरा एक तेजपत्ता दो लोंग और तीन चार काली मिर्ची डालेंगे अब इसमें हम हमारा तयार किया हुआ मसाला भी ड पाउडर लाल मिर्च पाउडर हल्दी पाउडर और कलर के लिए कश्मिरी लाल मिर्च और गरम मसाला डालेंगे मिक्स करेंगे और इसमें नमक स्वादोनुसार डालेंगे, मिक्स करेंगे, और इसे हम ढखकर 5-6 मिप पकाएंगे जब तक मसाला तेल ना छोड़ दे, मसाला हमारा बहुत अच्छे से पक चुका है, अब इसमें हम कसुरी मेथी मसाल कर डाल देंगे, और इसे भी मिक्स कर देंगे, और आदा कप मटर को हमने उबाल के रखे थे पहले से, यह भी डाल देंगे इसमें, और 200 ग्राम के करीब पनीर है, इसक्वेर शेप में काटलिया मेने से, डाल कर मिक्स कर लेंगे, अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे, आप अपनी इच्छा नुसा कम या ज़्यादा पानी कर सकते हैं, और इसे हम 3-4 मिट और पकाएंगे, 3-4 मिट हो चुके हैं, हमारी सबजी बन चुकी है, गे इसकी फ्लेम को हम बन कर देते हैं, अब इसके बीच में हमें काटोरी रखेंगे, और कटोरी में हमें एक अंगारा रखेंगे जैसे हमने गरम कर लिया इसमें हमें एक चुट की हिंग डालेंगे और थोड़ा सा घी डालेंगे घी से इसमोग अच्छा आएगा और धुआ भी जादा होगा इससे और इसको हम देते हैं और एक छेद है छोटा से इसमें हम आटा लगा कर स्कोवी पेक कर देते हैं ताकि इसमोग बाहर ना निकले और इसे ऐसे ही 10 मिट के लिए छोड़ देते हैं दस मिट बात कटोरी खोटा लेते हैं और इसमें बारी कटा हरा धनिया डाल कर मिक्स करेंगे और हमारी स्मोग फ्लेवर मटर बनेघ का сब़जी बनकर तयार है गरम गरम सरब करने के लिए तो आप सभी को मेरी मटर बनेर की स्मोगी फ्लेवर वाली कैसी लगी मेरी वीडियो को लाइक और शेर जरू करें और चेनल को सब्सक्राइब करना न भूले और बेल आइकन को जरूर दबाए ताकि आपको हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे तो इसी के साथ मिलते हैं अगली एक नई रेसिपी में तब तक के लिए धन्यवाद झाल झाल झाल